नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो देखिए, आज हम 12000 पदों पर दो बड़ी भर्तियां निकल कर आई हैं आपकी 2021 में। Notification आपका आ चुका है, ठीक ना। इसके बारे में आज हम Vacancy डिटेल देखेंगे, योग्यता देखेंगे, आयु सीमा देखेंगे, योग्य और आपका योग्यता क्या क्या होना चाहिए, ठीक ना, एलिजिबिलिटी क्या क्या होना चाहिए, आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या क्या होगा, चयन प्रक्रिया और परीक्षा पद्धति आपकी एग्जाम पैटर्न किस प्रकार होगी, सारे चीज़ों के बारे में पूरी जानकारी आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो आप शुरू से अंत तक ध्यान से देखिए। लास्ट में देखने के बाद यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो यहीं से शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, पहला जो Notification निकल कर आया है वो आपका है SBI Apprentice requirement 2021, ठीक ना। मतलब SBI Apprentice online form 2021 SBI के तरफ से, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से आपका जो है जॉब निकल कर आ रहा है। पोस्ट डेट आपका 6 जुलाई 2021 है। आज आपको बहुत दिनों बाद बताया जा रहा है, लेकिन डेट अभी तक इसमें है, आप आराम से भर सकते हैं। दूसरा जो भर्ती अभी बताऊंगा वो आज ही आया हुआ है आपका, ठीक ना। ये तो पहले का है आपका। टोटल Vacancy 6100 पद है, ठीक ना, मतलब इकसठ सौ पद हैं आपके, ठीक। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के तरफ से आपका ये Vacancy जारी किया गया है। एप्लीकेशन फीस की बात करें दोस्तों तो यहाँ देख सकते हैं जनरल ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट जो आपके हैं उनके लिए फीस आपका तीन सौ रुपये है, ठीक ना। और जो S T S C category से बिलोंग करते हैं, अनुसूचित जाति जनजाति से, उनके लिए कोई भी फीस नहीं है, बिल्कुल फ्री वो लोग फॉर्म भर सकते हैं, जीरो रुपये फीस के साथ फॉर्म भर सकते हैं। मोड ऑफ पेमेंट जो होगा आपका, पेमेंट कैसे करना है तो आपका पेमेंट डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट करना है। स्टार्टिंग डेट जो है आपका online registration and payment of fee का, मतलब ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भराना स्टार्ट हो गया है। 6 जुलाई 2021 से आपका फॉर्म भराया जा रहा है। लास्ट डेट जो आपका फॉर्म फिलअप करने का है, रजिस्ट्रेशन एवं पेमेंट करने का लास्ट डेट है आपका 26 जुलाई 2021, मतलब 26 जुलाई 2021 तक आप पेमेंट कर सकते हैं। या आप अपने एप्लीकेशन डिटेल को एडिट कर सकते हैं 26 जुलाई 2021 तक ही। साथ में आप प्रिंट एप्लीकेशन को ले सकते हैं 10 अगस्त 2021 तक, ठीक। और जो डेट है आपका एग्जाम डेट, ठीक ना, मतलब परीक्षा का समय कब, तो आपका tentatively in the month of August 2021, मतलब यहाँ बोला जा रहा है कि जो अगस्त 2021 में, अगस्त के माह में आपका एग्जाम लिया जाएगा, ठीक ना। टेंटेटिव है, मतलब संभावना है अगस्त माह में लेने की, कंफर्म नहीं बताया गया है इसमें, ठीक ना, मतलब अगस्त माह में आपका एग्जाम लिया जा सकता है। तो एज लिमिट की बात करें तो आपका एज की गणना 31/10/2020 के अनुसार की जाएगी, मतलब 31/10/2020 जो है आपका, उसके अनुसार आपकी आयु की गणना की जाएगी। इसमें मिनिमम आयु आपका 20 वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम आयु आपका अट्ठाईस वर्ष होना चाहिए, मतलब आपको बीस वर्ष से कम अट्ठाईस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। Age relaxation is applicable as per rules, मतलब आयु सीमा में जो छूट दी जाती है, जैसे अनुसूचित जाति जनजाति को पाँच साल और पिछड़ा वर्ग को तीन साल, वो आपकी लागू रहेगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो candidate shall passes graduation from a recognised university या इंस्टीट्यूट, मतलब जो कैंडिडेट है इसमें भरने वाला उसको ग्रेजुएशन पास होना चाहिए, कम से कम ग्रेजुएशन पास होना चाहिए। किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन पास हो सकते हैं, किसी भी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन पास होना चाहिए। आगे हम वैकेंसी डिटेल देख लेते हैं। तो देखिए वैकेंसी डिटेल आपका अलग अलग वैकेंसी स्टेट वाइज वैकेंसी निकला हुआ है, मतलब अलग अलग राज्य में वैकेंसी निकला हुआ है। गुजरात में वैकेंसी 800 पदों पे भर्ती होनी है, आंध्र प्रदेश में आपका 100 पदों पे, कर्नाटका में 200 पदों पे, मध्य प्रदेश में 75 पदों पे, छत्तीसगढ़ में 75 पदों पे। दोस्तों यहाँ बीच में देखिए लैंग्वेज दिया गया है, ठीक ना। लैंग्वेज मतलब इस राज्य का ये लैंग्वेज दिया गया है कि इस राज्य का जो मातृभाषा बोला जाता है, ठीक ना, मतलब इस राज्य का लैंग्वेज ये है। तो आप जिस राज्य से आप फॉर्म तो किसी भी राज्य से भर सकते हैं, आप चाहे किसी भी राज्य से हो, ऑल इंडिया मतलब पूरे भारत के किसी भी राज्य में आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक। लेकिन आपको एक बात ध्यान रखना है कि आप जिस भी राज्य में फॉर्म भरेंगे, मतलब जिस भी राज्य के लिए अप्लाई करेंगे, उस राज्य का लैंग्वेज आपको आना चाहिए, मतलब उस राज्य का भाषा आपको आना चाहिए। और यहाँ बगल में आपका भाषा दिया हुआ है। छत्तीसगढ़ में पचहत्तर पदों पर भर्ती होनी है। इसी प्रकार आपका पश्चिम बंगाल जो है उसमें 715 पदों पे भर्ती होनी है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में आपका 10 पदों पे भर्ती होनी है। सिक्किम में 25 पदों पे। सभी का लैंग्वेज आप जरूर देख लीजिएगा, भरने से पहले लैंग्वेज जरूर देख लीजिएगा, ठीक। और अपने ही राज्य में भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं, लैंग्वेज अपने राज्य का आपको आएगा ही, ठीक। उड़ीसा में आपका 400 पदों पर भर्ती होनी है। हिमाचल प्रदेश में आपके 200 पदों पर भर्ती होनी है। इस प्रकार हरियाणा में आपके 150 पदों पर भर्ती होने हैं। जम्मू एंड कश्मीर में 100 पदों पर, यूटी चंडीगढ़ में आपका 25 पदों पर, लद्दाख में 10 पदों पर, पंजाब में तीन सौ पैंसठ पदों पर, तमिलनाडु में 90 पदों पर, पांडिचेरी में आपका 10 पदों पर होना है, गोवा में 50 पदों पर, उत्तराखंड में 125 पदों पर, तेलंगाना में 125 पदों पर, राजस्थान में साढ़े छः सौ पदों पर, केरला में 75 पदों पर भर्ती होना है। उसके बाद उत्तर प्रदेश में आपका 875 पदों पर भर्ती होना है। महाराष्ट्र में 375 पदों पर, अरुणाचल प्रदेश में 20 पदों पर, असम में 250 पदों पर, मणिपुर में 20 पदों पर, मेघालय में आपके 50 पदों पर। आगे बात करें तो नागा मिजोरम में आपके 20 पदों पर, नागालैंड में 20 पदों पर, त्रिपुरा में 20 पदों पर, बिहार में 50 पदों पर और झारखंड में 25 पदों पर, इतने सारे पदों पर भर्ती होनी है अलग अलग राज्य में। टोटल पद आपके कितने हो गए हैं, 6100 पदों पे भर्ती होनी है, ठीक। यहाँ से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं उस लिंक को टच करके, ठीक। अप्लाई ऑनलाइन आप कर सकते हैं।
देखिए देख दोस्तों, ये है इसका ऑफिशियल Notification, ठीक ना। इस Notification में बहुत सारा चीज़ दिया हुआ है जिसके बारे में मैं आपको Notification दिखाता तो आपको बेकार लगता है, इसलिए Notification न दिखाकर मैंने आपको शॉर्ट में समझा दिया कि इसमें क्या क्या होता है, ठीक। कैटेगरी वाइज यहाँ Vacancy बांटा गया है, इसको आप डिटेल से देख सकते हैं Notification में। Notification आपको मेरे whatsapp Group में प्राप्त हो जाएगा। whatsapp Group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक को टच करके आप whatsapp Group में ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक ना। वहाँ आपको कल शाम तक PDF प्राप्त हो जाएगा। एक दिन का समय है आपके पास, एक दिन तक आप ज्वाइन हो सकते हैं। इसमें आपको बता दूं मैं एग्जाम पद्धति के बारे में देख लेते हैं हम इसमें, ठीक। तो देखिए यहाँ परीक्षा प्रणाली क्या है आपका, ठीक। सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा आपका, चयन प्रक्रिया। देखिए पहले जनरल एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस के 25 प्रश्न आएंगे जो कि 25 नंबर के होंगे, 15 मिनट टाइम रहेगा। जनरल इंग्लिश के 25 प्रश्न आएंगे, 25 नंबर के होंगे, 15 मिनट टाइम रहेगा। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 25 प्रश्न आएंगे, 25 नंबर के, 15 मिनट टाइम रहेगा। Reasoning ability and computer aptitude से 25 नंबर प्रश्न आएंगे, 25 नंबर के होंगे आपके, 15 मिनट टाइम रहेगा। टोटल आपके 100 प्रश्न रहेंगे, 100 नंबर के रहेंगे, एक घंटा आपको पास टाइम रहेगा, मतलब एक घंटे में आपको 100 नंबर के 100 प्रश्न हल करने हैं, ठीक ना। और यहाँ आपका देख सकते हैं आपका सेंटर दिया हुआ है, एग्जाम सेंटर आपका यहाँ यहाँ प्रोवाइड किया जाएगा। अलग अलग राज्य का एग्जाम सेंटर यहाँ दिया हुआ है, आप जिस भी राज्य में भरेंगे उस राज्य का एग्जाम सेंटर यहाँ दिया हुआ है, ठीक। उसके बाद हम बात करें तो आपका चयन कैसे होगा, ठीक ना। तो इसके इसमें आपका पहले हम देख लेते हैं आपको आपका जॉब लगने के बाद यहाँ एक साल का आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा, ठीक ना। ट्रेनिंग पीरियड के रूप में आपका एक साल का ट्रेनिंग होगा। उसके बाद पहले आपका रिटर्न एग्जाम होगा। रिटर्न एग्जाम ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न रहेंगे उसमें, ठीक ना, जो कि अभी हमने बताया 25-25 प्रश्न रहेंगे, जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश एप्टीट्यूड, ठीक। उसके बाद देख सकते हैं सेकेंड में आपका टेस्ट आप लोकल लैंग्वेज होगा, मतलब आप जिस भी राज्य से भरे हैं उस राज्य का लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए, उसी का आपका टेस्ट होगा। उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। मेडिकल एग्जामिनेशन होने के बाद मेडिकल टेस्ट आपका होगा, उसके बाद आपका चयन होगा। एक साल का आपका ट्रेनिंग दिया जाएगा, उसके बाद आपका आप जॉब में पूरी तरह से लग जाएंगे। तो यही है इकसठ हज़ार इकसठ सौ पदों के बारे में जानकारी आपको, 6100 पदों के बारे में। अब हम देखते हैं दूसरी बड़ी भर्ती के बारे में चर्चा करते हैं। दूसरी Vacancy की बात करें तो दूसरा Vacancy आपका IBPS CRP clerk 11 requirement 2021, मतलब IBPS CRP clerk, IBPS clerk का Notification निकला हुआ है 12 जुलाई 2021, मतलब कल के दिन आपका Notification निकला हुआ था। 12 जुलाई 2021 को 5830 padon par bharti होनी है, ठीक ना। टोटल मिला के आपके 12000 से अधिक पद पर भर्ती होनी है। और ये जो Vacancy आपको बता दूं, टोटल Vacancy जो दिया हुआ है Vacancy घट बढ़ भी सकता है, ठीक ना। इसमें कोई फिक्स Vacancy अभी तक नहीं बताया गया है, Vacancy आपका बढ़ने की संभावना है, ठीक। तो आईबीपीएस मतलब इसका फुल फॉर्म होता है आपका institute of banking personnel selection, ठीक ना। तो इसके अंतर्गत विभिन्न बैंकों के लिए क्लर्क का पोस्ट निकालता है, जैसे bank of Baroda, bank of India, ठीक ना, इन सभी बैंकों के लिए पोस्ट निकालता है। तो इसके बारे में इधर अभी देखते हैं हम। पहले एप्लीकेशन फीस की बात कर लेते हैं। तो अदर्स कैंडिडेट जो हैं आपके, ठीक ना, मतलब जनरल या ओबीसी कैंडिडेट के लिए साढ़े आठ सौ रुपये है आपका ऑनलाइन फीस, और S T S C candidate या पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट या फिर एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये आपका फीस रहेगा। पेमेंट मोड की बात करें तो आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड किससे भी पेमेंट कर सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट आपको करना है। Online application starting date for apply online, apply online and payment of fee, ठीक ना, मतलब ऑनलाइन आप कर सकते हैं। बारह जुलाई दो हज़ार इक्कीस से ऑनलाइन प्रक्रिया आपका प्रारंभ हो चुका है और लास्ट डेट है ऑनलाइन एवं पेमेंट करने का आपका एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस, एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक आप पेमेंट कर सकते हैं। आप एडिट इसमें कर सकते हैं एप्लीकेशन में। बारह जुलाई 2021 से एक अगस्त 2021 तक आप अपना एप्लीकेशन जो है उसमें कुछ भी सुधार कर सकते हैं यदि गलत हो जाता है तो। डाउनलोड ऑफ कार्ड और आप अपने एप्लीकेशन को प्रिंट कर सकते हैं। एक अगस्त 2021 को प्रिंट कर लीजिएगा ज़रूर। Call letter download pre exam का आपको मिलेगा अगस्त 2021 में ना। अगस्त 2021 में आपको कॉल लेटर प्रोवाइड कर दिया जाएगा प्री एग्जाम ट्रेनिंग का। उसके बाद आपका प्री एग्जाम ट्रेनिंग आपका हो जाएगा 16 अगस्त 2021 से, और जो है आपका प्री एग्ज़ाम जो है आपका अगस्त 2021 में होगा, यहाँ बताया गया है। जो प्री एग्ज़ाम इसका है, इसके दो एग्ज़ाम होंगे, प्री व मेंस। प्री एग्ज़ाम जो है आपका अट्ठाईस, उनतीस या फिर चार, ठीक ना, अट्ठाईस अगस्त या फिर उनतीस अगस्त या फिर चार सितंबर, तीन में से किसी एक डेट में आपके पास एग्ज़ाम होगा प्री एग्ज़ाम इसका, ठीक ना। उसके बाद बात करें तो सितंबर या अक्टूबर में इसका रिजल्ट आ जाएगा प्री का आपका। उसके बाद जो है date of download call letter for main exam का कॉल लेटर आपका अक्टूबर 2021 में आएगा और मेन एग्जाम का जो डेट है वो बताया गया है आपका इकतीस अक्टूबर 2021 को आपका मेन एग्जाम होगा। और date for released of provisional allotment, मतलब आपका पूरी प्रक्रिया समाप्त होने के बाद आपका वैकेंसी के लिए आपको अलॉटमेंट मिलेगा जो, ठीक ना, वो आपका अप्रैल 2022 तक आपको वैकेंसी में ले लिया जाएगा। इसके भी लिए भी एज लिमिट की बात करें तो एज की गणना एक जुलाई 2021 से की जाएगी। उसमें आपको न्यूनतम 20 वर्ष होना चाहिए, अधिकतम 28 वर्ष होना चाहिए। शासन द्वारा जो आयु में छूट दी जाती है अनुसूचित जाति एवं जनजाति को पाँच साल और पिछड़ा वर्ग को तीन साल और छूट आपकी लागू रहेगी। इसमें भी आपको ग्रेजुएशन पास होना चाहिए। क्या होना चाहिए? ग्रेजुएशन पास आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन होना चाहिए।
इसमें भी स्टेट वाइज Vacancy निकला हुआ है। इसमें देखें तो देख सकते हैं अंडमान निकोबार में तीन पद आपके निकले हुए हैं, आंध्र प्रदेश में दो सौ तिरसठ पद, अरुणाचल प्रदेश में ग्यारह पद, असम में आपके एक सौ छप्पन पद, बिहार में दो सौ बावन पद निकले हुए हैं, ठीक ना। इसमें भी आप किसी भी राज्य में भर सकते हैं, लेकिन उस राज्य का लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए, ठीक ना। चंडीगढ़ में सत्ताईस पद निकले हुए हैं, छत्तीसगढ़ में नवासी पद निकले हुए हैं, दादर नगर हवेली में आपके दो पद निकले हुए हैं, दिल्ली में आपके दो सौ अंठावन पद निकले हुए हैं, गोवा में अंठावन पद निकले हुए हैं, गुजरात में तीन सौ सत्तावन पद निकले हुए हैं। आगे बात करें तो आपके हरिया हरियाणा में 103 पद निकले हुए हैं, हिमाचल प्रदेश में 102 पद, जम्मू एंड कश्मीर में 25 पद, झारखंड में 78 पद, कर्नाटका में 407 पद, केरला में 141, लद्दाख में जीरो पद, एक भी पद नहीं निकला हुआ है, ठीक ना। उसके बाद लक्षद्वीप में पाँच पद, मध्य प्रदेश में तीन सौ चौबीस पद, महाराष्ट्र में आपके दो सात सौ निन्यानवे पद, मणिपुर में छः पद, मेघालय में आपके नौ पद निकले हुए हैं, मिजोरम में आपके तीन पद निकले हुए हैं। उसके बाद बात करें तो यहाँ नागालैंड में नौ पद, उड़ीसा में दो सौ उनतीस पद, पांडुचेरी में तीन पद, आपके पंजाब में तीन सौ बावन पद, राजस्थान में एक सौ सत्रह पद, सिक्किम में सत्ताईस पद और तमिलनाडु में दो सौ अड़सठ पद। यहाँ तमिलनाडु में दो सौ अड़सठ पद, त्रिपुरा में आपके पास आठ पद निकले हुए हैं, त्रिपुरा में आठ पद। यहाँ देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश में छः सौ इकसठ पद, उत्तराखंड में उनचास पद और वेस्ट बंगाल पश्चिम बंगाल में आपके तीन सौ छियासठ पद निकले हुए हैं। इतने पद आपके निकले हुए हैं। यहाँ से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। यहाँ से आप Notification डाउनलोड कर सकते हैं। Notification आपको मेरे whatsapp Group में भी मिल जाएगा। whatsapp Group में जल्दी जाकर ज्वाइन हो जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक को टच करके whatsapp Group में ज्वाइन हो जाइए। कल शाम तक आपको PDF प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। उस whatsapp Group में आपके पास एक दिन का समय है, उसके बाद प्राप्त हो जाएगा। हम अभी eligibility, selection process, exam pattern सभी के बारे में इसके बारे में देखेंगे। ये देखिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का मतलब है आप भारत के किसी भी राज्य से निवास करते हैं, इसमें फॉर्म भर सकते हैं, ठीक ना। आगे बात करें तो एज की क्या लिमिट दिया गया है, यहाँ बर्थ आप का दिया हुआ है कि 20 से 28 साल होना चाहिए आपका, मतलब दो नौ उन्नीस सौ बानवे से पहले का जन्म आपका नहीं होना चाहिए और एक नौ दो हज़ार के बाद आपका जन्म नहीं होना चाहिए। इसमें आपका जो है पाँच साल छूट दिया जाएगा एस सी कैंडिडेट को और अदर बैकवर्ड क्लास को तीन साल, मतलब ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल, पर्सनल पर्सन्स विद डिसेबिलिटी जो हैं उनको दस साल का छूट दिया जाएगा। इस प्रकार एक्स सर्विसमैन को भी तीन साल का छूट दिया जाएगा, ठीक ना। इसी प्रकार छूट आपका दिया गया है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका इसमें ग्रेजुएशन पास होना चाहिए, ठीक ना। ग्रेजुएशन पास है आप, इसके लिए एलिजिबल है।
सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ बताया गया है, तो सिलेक्शन प्रोसेस में आपका कॉमन रिटन एग्जाम होगा, ठीक ना, जिसको मेंस एग्जाम बोला जाता है। मेंस एग्जाम का सिलेबस अभी हम देखेंगे। आपके दो एग्जाम होंगे, पहला प्री, दूसरा मेंस। प्री एग्जाम आपके पास क्वालिफाइंग केवल एग्जाम होगा, मतलब आपको क्वालिफाई के लिए रहेगा। जो मेन एग्जाम होगा उसी मेन एग्जाम से आपके पास सिलेक्शन प्रोसेस के लिए आपके पास मेरिट लिस्ट बनेगा, उसी मेरिट लिस्ट से आपका चयन किया जाएगा, ठीक ना। तो चलिए अब हम देखते हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो यहाँ से हम एग्जाम पैटर्न की बात करते हैं। तो यहाँ से देखिए आपके पास पहले प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा, ठीक ना, मतलब प्री एग्जाम। प्री एग्जाम में आपके पास सिलेबस रहेंगे, इंग्लिश लैंग्वेज के तीस नंबर के प्रश्न रहेंगे, तीस प्रश्न रहेंगे, और न्यूमेरिकल एबिलिटी के पैंतीस प्रश्न पैंतीस नंबर के रहेंगे, रीजनिंग के पैंतीस प्रश्न पैंतीस नंबर के रहेंगे। टोटल आपके सौ प्रश्न रहेंगे, सौ नंबर के रहेंगे। टाइम आपके पास एक घंटा रहेगा, ठीक ना। ये आपका क्वालिफाइंग एग्जाम होगा, मतलब इसमें आपके पास क्वालिफाई होंगे। इसमें आप इसका जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा उसमें इसको नहीं जोड़ा जाएगा। फाइनल मेरिट लिस्ट आपके पास इस मेन एग्जाम का जोड़ा जाएगा। मेन एग्जाम का सिलेबस यहाँ बताया गया है कि जनरल एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस से पचास प्रश्न पचास नंबर के रहेंगे, पैंतीस मिनट टाइम रहेगा। जनरल इंग्लिश के आपके पास चालीस प्रश्न चालीस नंबर के रहेंगे, पैंतीस मिनट टाइम रहेगा। Reasoning ability and computer aptitude से पचास प्रश्न रहेंगे, पचास नंबर के पैंतालीस मिनट टाइम रहेगा। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के पचास नंबर के रहेंगे, पचास प्रश्न पैंतालीस मिनट टाइम रहेगा। टोटल एक सौ नब्बे प्रश्न रहेंगे, दो सौ मिनट आपके पास दो सौ नंबर के रहेंगे और एक सौ साठ मिनट आपके पास टाइम रहेगा। सभी यहाँ बोला गया है कि the candidate scores obtained by each, ठीक ना, each the candidates in different season, है ना, will be normalised using equiparential method. मतलब आपके पास जो है ना, प्रत्येक विषय में आपके पास एक कटअप तैयार किया जाएगा, हर एक सब्जेक्ट में आपको कुछ ना कुछ नंबर लाने होंगे, ठीक ना। माइनस मार्किंग की बात करें तो वन बाई फोर आपके पास माइनस मार्किंग रहेंगे रहेंगे मतलब पच्चीस परसेंट आपका माइनस मार्किंग रहेगा। तो यह है एग्जाम पैटर्न, सिलेक्शन प्रोसेस सभी के बारे में हमने देखा है इस वीडियो में, ठीक ना। तो दो भर्तियों के बारे में इस वीडियो में बताया गया, दोनों का PDF आपको मेरे whatsapp Group में प्राप्त हो जाएगा। whatsapp Group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जाकर ज्वाइन हो जाइए। कल शाम तक आपको PDF वहां प्राप्त हो जाएगा। तो यही दो वीडियो के बारे में बताना था, इस वीडियो के माध्यम से आपको दो इन्फॉर्मेशन देना था। तो वीडियो आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।